गुड मॉर्निंग एवरीवन तो आज का जो टॉपिक है उस वो टॉपिक का नाम है IZAREDARI SYSTEM, ठीक है। तो इसको समझने से पहले हम इसके पहले की चीजें, जो पहले जो चीजें हुई हैं उसको समझते हैं, आखिर IZAREDARI SYSTEM क्यों आई थी, ठीक है। तो सबसे पहले, इससे पहले हम देखते हैं कि मुगल एम्पायर हुआ करता था, ठीक है। मुगल एम्पायर क्या होता था, प्रोविंस, कई तरह के प्रोविंस में बटा होता था, ठीक है। तो ये प्रोविंस है जिनको हिंदी में सूबा कहते थे, और हर प्रोविंस का एक दीवान होता था, ठीक है। दीवान का काम क्या होता था, दीवान ये है, दीवान का काम होता था कि <clears throat> वो टैक्स को कलेक्ट करे और मुगल एम्पायर की ट्रेजरी को दे दे, ठीक है। लेकिन क्या हो कि वो दीवान कभी भी डायरेक्टली टैक्स वसूल नहीं करता था, उसने रखे थे अपने जमींदार। जमींदार क्या करते थे, वहां के पीजेंट से, किसानों से जाके टैक्स लेते थे और वो दीवान को देते थे, और दीवान क्या करता था, मुगल एम्पायर को डायरेक्टली ट्रेजरी में, अ, भेज देता था पैसे, ठीक है। लेकिन जिस तरह जितना इजी टास्क दिख रहा उतना था नहीं। क्या हुआ कि <clears throat> जब बैटल ऑफ बक्सर हुआ 1764 में, तो ये जो दीवान, जो पहले मुगल एम्पायर के टाइम में ये सब हुआ करते थे, दीवान, ये कंसेप्ट जो था ये मुगल एम्पायर का था। तो after the battle of Buxar, जब सेवनटीन सेवेंटी, अ, 1764 में बैटल ऑफ बक्सर हुआ, तो उसके बाद ईस्ट इंडिया कंपनी को तीन जगह की राइट मिल गई थी, दीवानी राइट। कौन कौन से, बंगाल, बिहार, उड़ीसा, ठीक है। अभी क्या करते थे इन्होंने, जब, अ, दीवानी राइट्स इनको मिल गए थे, इन्होंने दी-, दीवान को रिप्लेस कर दिया और उनके प्लेस पे खुद को रख लिया, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी, ठीक है, अपने को एस्टेब्लिश कर लिया। अभी क्या करते थे कि टैक्स वसूलते थे और मुगल एम्पायर को देते थे एक फिक्स अमाउंट की रेवेन्यू, ठीक है। लेकिन अब क्या करता होता था कि British East India Company directly जाकर टैक्स नहीं वसूलते थे, क्योंकि इनको ये लगता था कि कहीं अगर लोगों के अंदर गुस्सा है तो वो गुस्सा हमारे ऊपर ना निकल जाए। इस चक्कर में इन्होंने जमींदार के ऊपर यूरोपियन ऑफिसर को अपॉइंट किया था। वो क्या करते थे, टैक्स लेते थे जमींदार से और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को देते थे। अब दीवान रिप्लेस हो गए हैं, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को देते थे और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ये फिक्स अमाउंट में किसको देते थे, मुगल एम्पायर को, ठीक है। ये सब चल रहा था। अच्छा, लेकिन ये फेलियर हो गया। फेलियर होने का रीजन क्या था, अगर हम फेलियर होने का रीजन देखेंगे तो फेलियर होने के इसके रीजन थे, क्या था कि जो जमींदार थे, अ, अ, सॉरी, जो जमींदार थे, जमींदार के ऊपर यूरोपियंस थे, तो यूरोपियंस को जरा सा भी आइडिया नहीं था कि किस, क्या क्राइटेरिया हम सेट करें, किस तरह से उन, उनसे पैसे ले पीजेंट से, क्योंकि वो इंडिया के तो थे नहीं, तो उनको आइडिया नहीं था कि कौन सा क्रॉप या कौन सा लैंड कितना क्रॉप ग्रो करेगा। तो उनका केवल पर्पज ये होता था कि मैक्सिमम अमाउंट आप क्या करो उनसे निकाल पाओ, ठीक है, मैक्सिमम। तो यहाँ पे हम एक सिनेरियो देखते हैं। यहाँ पे क्या था कि दीवानी राइट्स जब 1765 तक की बात थी तो दीवानी राइट्स हुआ करते थे। 1770 तक क्या हुआ कि वन थर्ड जो ब्रि-, यहाँ पे फेमाइन आ गया। फेमाइन आने से क्या हुआ कि जो britain, जो बंगाल था, बंगाल की वन थर्ड पॉपुलेशन, अ, फेमाइन की वजह से मर गई, ठीक है। उसके बाद आता है 1771। तो 1771 में वॉरेन हेस्टिंग्स अपॉइंट हुए थे और उन्होंने 1772 में ही IZAREDARI SYSTEM ले आई, ठीक है, IZAREDARI SYSTEM ले आया 1772 में। अब ये फेलियर होने का रीजन दो था। पहली बात ये थी कि ईस्ट इंडिया कंपनी ने जिन यूरोपियंस को रखा था वो एक तो बहुत ज़्यादा करप्ट थे और दूसरा उनको अंडरस्टैंडिंग नहीं थी, lack of understanding of the local situation, ठीक है, तो ये प्रॉब्लम होती थी जिस वजह से ये फेल हुआ। अब हम थोड़ा इसको और पढ़ेंगे IZAREDARI SYSTEM को। तो IZAREDARI SYSTEM क्या था, लैंड सेटलमेंट, ये फाइव ईयर का वो था। इसमें होता क्या था कि लैंड को ऑक्शन किया जाता था, ठीक है, लैंड को ऑक्शन कर लिया गया। अब लैंड को ऑक्शन किया तो जैसे ऑक्शन में लगा तो तीन लोग आए, पहला ब्रिटिश आ गए, फिर फार्मर आ गए और यूरोपियंस आ गए, ठीक है। तो यूरोपियंस ने ऑक्शन कर लिया कि भैया ये है पाँच बोरे अनाज, हम यहाँ अगर कोई क्रॉप है, कोई लैंड है, वो फाइव बोरे जो अनाज है एज अ टैक्स निकाल सकता है। तो उन्होंने कहा कि हम ठीक है यहाँ से चार बोरे अनाज निकाल के एज अ टैक्स दे देंगे किसको, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को, और वो मुगल्स को दे देगा, ठीक है। लेकिन इसकी प्रॉब्लम क्या हुई कि जो उनको इनका करप्शन बहुत ज़्यादा था यूरोपियंस का, तो वो क्या करते थे कि कभी-कभी ऐसा भी सिचुएशन आया है कि जितना लैंड ग्रो कर सकता है, जैसे पाँच बोरे अनाज है तो वो क्या ऑक्शन में क्या करते थे कि छः छः बोरी या सात सात बोरी लगा देते थे अनाज के, हम निकाल लेंगे यहाँ से, ठीक है। और जो मैक्सिमम ऑक्शन लगाता था, जो मैक्सिमम बोली लगाता था, उसको वहाँ का राइट दे दिया जाता था कि ठीक है आप निकालो वहाँ से। तो ऐसी सिचुएशन आ गई कि जब लैंड से ग्रो ही नहीं हो रहा है क्रॉप, ठीक है, तो लोगों ने या वहाँ के फार्मर ने वो लैंड छोड़ के भाग गए, ठीक है, इतनी बेकार सिचुएशन आ गई, हो नहीं रहा, और वो जबरदस्ती निकाल रहे हैं उससे, ठीक है, अनाज, और अनाज दे रहे हैं उनको। कभी-कभी ये होता था कि जैसे एक सिचुएशन में बता रहा हूँ, उसमें क्या है कि मान लो कोई लैंड है, वो पाँच बोरी अनाज ग्रो कर सकता है, ठीक है, तो उन्होंने बोरी लगा दी कि हाँ हम चार बोरी जो अनाज है वो दे देंगे किसको, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को। तो उन्होंने चार बोरी तो दे दी, मैक्सिमम कितना ग्रो हो सकता है, पाँच, तो एक बोरी वो अपने पास भी रखेंगे, तो फार्मर के पास जीरो बचा, ठीक है। तो ये सिचुएशन आ गई, तो इससे फार्मर की कंडीशन बहुत खराब होने लगी, ठीक है। ये इसमें बहुत बड़ा फेलियर था कि फार्मर की कंडीशन खराब होने का रीजन, ठीक है, क्योंकि कोई भी आइडिया नहीं था कि फार्मर के पास भी हमें कुछ पैसे रखने हैं, कुछ अनाज रखना है, जिससे वो भी अपनी लाइफ को सर्वाइव कर सके, वो भी उसको बेच पाए, जिससे पैसा निकाल पाए, ठीक है। अब क्या हुआ कि इसको जो IZAREDARI SYSTEM है उसको फाइव ईयर सेटलमेंट भी कहते हैं, ठीक है, क्योंकि पाँच साल के लिए होता था। एक बार ऑक्शन बोली लग गई, जो सेट हो गया वो पाँच साल तक वहाँ ऑक्शन करता था, वो वहाँ पे जो भी सिस्टम होता था उसको गवर्न करता था, ठीक है। बाद में क्या हुआ, जब ये फेलियर होने लगा सेवनटीन सेवेंटी के, सेवनटीन सेवेंटी टू के बाद, जब ये पाँच साल फेलियर हो गया तो सेवनटीन सेवेंटी टू सेवन में क्या हुआ, वॉरेन हेस्टिंग्स ने इस फाइव ईयर सेटलमेंट को चेंज करके एनुअल सेटलमेंट कर, एनुअल सेटलमेंट कर दिया, मीन्स हर साल ये ऑक्शन होगा, ठीक है। लेकिन बाद में पता चला कि ये भी एक बहुत बड़ा फेलियर है, ठीक है। तो इसी के बाद लगभग कुछ सालों में 1793 में permanent सेटलमेंट आया, ठीक है, लॉर्ड कॉर्नवालिस ने लाए थे, ठीक है। तो ये क्योंकि एक IZAREDARI SYSTEM कभी भी वर्क नहीं कर पाई थी, ये एक बहुत बड़ा रीजन था कि आगे जाके permanent सेटलमेंट आया।